हेलो एवरीवन, दोस्तों क्या हाल चाल है? उम्मीद करता हूं आपके हाल चाल बहुत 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 ज्यादा अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज तक के क्लास की बात करें तो हमने अपना रेशो प्रोपोर्शन का जो टॉपिक है वो पूरी तरीके से बाइंड अप कर दिया। अब आज हम लोग अपना एक नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे और जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपको मैथ्स का डर है, माने मैथ्स से अगर आपको डर लगता है या आपको लगता है कि सर मैथ्स मुझे समझने में प्रॉब्लम होती है, तो उसके लिए आपको ये दो टॉपिक बहुत अच्छी तरीके से आने चाहिए। और जब ये टॉपिक्स आपको अच्छी तरीके से आ जाएंगे तो यकीन मानिए दोस्तों आपका मैथ्स का डर अपने आप ही खत्म हो जाएगा। और मैं आज आपको इस क्लास में इन दोनों टॉपिक का नाम भी बताऊंगा और इन दोनों टॉपिक का रीजन भी समझाऊंगा। चाहे आपके पास में इलेवेंथ ट्वेल्थ में मैथ्स रही हो या ना रही हो, नाइन टेंथ में भी मैथ्स रही हो या ना रही हो, माने जो बचपन की गलती आपने करी आज मैं आपको उसको सुधारने वाला हूं। तो दोस्तों आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं अपना बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है दोस्तों रेशो एंड प्रपोर्शन। एक मिनट का टाइम दीजिएगा, थोड़ी सी फाइल पे इंपोर्ट हो रही है, एक मिनट का टाइम दीजिए। तो सबसे पहले आज हम लोग क्लास स्टार्ट करने वाले हैं वो sorry indices and logarithm. Ratio of proportion तो हमारा बाइंड अप हो चुका है, तो आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं अपना नया टॉपिक जिसका नाम है Indices and Logarithms. तो सबसे पहले आज डिस्कशन होगा इंडाइसेस के बारे में। सर ये बहुत बहुत अच्छा टॉपिक है और अगर आपने इसको अच्छी तरीके से कवर कर लिया तो इसकी वजह से आपके कितने सारे टॉपिक खत्म हो जाएंगे आप ये सोच भी नहीं सकते। ये टॉपिक अगर आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया तो मैथमेटिक्स में से जो पावर्स की डर है ना वो आपका बिल्कुल खत्म हो जाने वाला है। तो सबसे पहले मैं आपसे एक ही क्वेश्चन पूछना चाहूंगा कि दोस्तों मुझे ये बताइए आपको क्या लगता है, what is indices, what is indices, क्या होता है ये इंडाइसेस, क्या होता है ये इंडिसेस? कोई मुझे जवाब देना चाहेगा तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर लिख के बताइएगा कि आपके हिसाब से इंडाइसेस या इंडिसेस क्या होता है। भाई इंडाइसेस की बात समझनी है तो देखिए इंडाइसेस एक जो है वो एक प्लूरल वर्ड है। प्लूरल किसका है सर? ये इंडेक्स का प्लूरल है। इंडेक्स के प्लूरल वर्ड को हम कहते हैं इंडाइसेस। इंडेक्स के प्लूरल वर्ड को हम बोलते हैं इंडाइसेस। तो सर ये इंडेक्स का मतलब क्या होता है? देखिए मेरी बात को समझिएगा, जब कभी भी हमें बहुत बड़ी बड़ी चीजों को एक छोटी फॉर्म में प्रेजेंट करने की आदत हो तो वहां पे आप वर्ड इंडेक्स यूज करते हैं। जैसे आपने देखा होगा बुक के स्टार्टिंग में क्या लगा होता है, एक इंडेक्स लगा होता है। माने पूरी बुक को एक पेपर में हमने समराइज करके लिख दिया कि कहां से कहां तक कौन सा टॉपिक है।
कहां से कहां तक कौन सा टॉपिक है। एक से तीन तक ये वाला टॉपिक है, चार से पांच तक ये वाला टॉपिक है, पांच से पंद्रह तक ये वाला टॉपिक है। तो वो क्या है, एक इंडेक्स को रिप्रेजेंट करता है। तो इंडेक्स हमेशा क्या करता है, एक समरी को, माने बहुत बड़ी चीजों को एक छोटे से कंटेंट में रिप्रेजेंट करना इंडेक्स कहलाता है। बहुत बड़ी चीजों को एक छोटे से कंटेंट में रिप्रेजेंट करना इंडेक्स कहलाता है। बिल्कुल सेम वे में अगर मैं मैथमेटिक्स के अंदर बात करूं तो मैथमेटिक्स के अंदर इंडेक्स का मतलब क्या होता है, मैथमेटिक्स के अंदर इंडेक्स का मतलब क्या होता है, बहुत आराम से तसल्ली समझेगा। अगर मैं बात करूं वन जीरो या मैं बात करूं टू की, तो टू को तो टू ही लिखेंगे, टू को तो हम टू ही लिखेंगे और क्या लिखेंगे, टू के अलावा कुछ और तो लिख नहीं सकते। अच्छा, अगर मैं फोर की बात करूं तो आप फोर कहते हैं टू इंटू टू, फोर का मतलब क्या होता है टू इंटू टू, माने फोर को मैं टू का स्क्वायर लिख सकता हूं, फोर को मैं टू का स्क्वायर लिख सकता हूं। अच्छा, ऐसे ही अगर मैं वन जीरो टू फोर की बात करूं तो ध्यान से समझिएगा, इसे मैं टू की पावर टेन लिख सकता हूं, वन जीरो टू फोर को मैं क्या लिख सकता हूं, टू की पावर टेन लिख सकता हूं। तो देखिए मैंने एक बड़े नंबर को एक छोटी फॉर्म में रिप्रेजेंट कर दिया, मैंने एक बड़े नंबर को छोटी फॉर्म में रिप्रेजेंट कर लिया। तो ये जो टेन है that is known to be indices या इंडेक्स, या इसे हम लोग मैथमेटिक्स की लैंग्वेज में बोलते हैं पावर। क्या बोलते हैं, पावर, या फिर हम बोलते हैं इसे एक्सपोनेंट। क्या बोलते हैं, एक्सपोनेंट, ठीक है ना। या तो इसे बोलते हैं इंडाइसेस या पावर या एक्सपोनेंट, तीनों में से कुछ भी बोल सकते हैं, कुछ भी मर्जी आपकी है। बात समझ में आ गई। तो दोस्तों अगर मैं बात करूं, कहीं लिखा हुआ है अगर ए और यहां छोटा सा बी, सबसे पहले तो इसको छोड़िए। अगर मैं आपसे बात करूं टू इंटू थ्री का मतलब क्या होता है, आप कहेंगे बताइए जरा, टू इंटू थ्री बराबर क्या होता है। जितने बच्चे लाइव यहां देख रहे हैं, मैं आपसे एक बहुत छोटा सा क्वेश्चन पूछ रहा हूं और शायद इस क्वेश्चन का आंसर मैं एक्सपेक्ट करता हूं आप सभी को पता होना चाहिए। तो टू इंटू थ्री का मतलब क्या होता है, जरा जल्दी से बताइए, टू इंटू थ्री का मतलब क्या होता है। कोई जवाब देगा मुझे? कोई यहाँ पे ऐसा बच्चा है, होशियार बच्चा है जो टू इंटू थ्री का मतलब जानता हो? कोई यहाँ पे रितु शाह, लेट्स रोम सेठ, सृष्टि शुक्ला, आर्तिशी, पलक पाल, विवेक दास सिक्स। सर आपने मुझे जो बताया वो रिजल्ट बताया, मैंने आपसे टू इंटू थ्री बराबर क्या आएगा ये नहीं पूछा था। मैंने आपसे ये नहीं पूछा था कि टू इंटू थ्री का रिजल्ट क्या आएगा, मैंने आपसे पूछा टू इंटू थ्री का मतलब क्या होता है। Two into, what is the meaning of two into three? इसका मतलब ये होता है कि अगर टू को आप क्या करेंगे, ऐड करेंगे कितने टाइम्स, थ्री टाइम्स। टू को ऐड करेंगे कितने टाइम्स, थ्री टाइम्स, तो रिजल्ट आएगा सिक्स।
या फिर आप थ्री को ऐड करेंगे कितने टाइम्स? टू टाइम्स, तब भी रिजल्ट क्या आएगा? Six. That is the meaning of two into three. तभी तो याद कराई जाती है टेबल बचपन में, टू वन जा टू, माने टू को अगर एक बार ऐड करोगे तो कितना आएगा? टू। टू टू जा फोर, टू को अगर टू टाइम्स ऐड करोगे तो कितना आएगा? फोर। टू थ्री जा सिक्स, टू को अगर थ्री टाइम्स ऐड करोगे तो कितना आएगा? सिक्स। तो हमें ये टेबल कहां तक याद कराई जाती है? हालांकि याद तो हमें ट्वेंटी तक करानी होती है, करनी होती है, लेकिन जैसे ही हमें इसका फंडा समझ में आ जाता है तब तक हम भगवान की मजबूरी से टेन तक की टेबल, इलेवन ट्वेल्व तक, इलेवन तक की टेबल तो याद कर चुके होते हैं। ट्वेल्व के बाद की टेबल हम लोग याद नहीं करते क्योंकि तब हमें इसका फंडा समझ में आ जाता है। अरे भैया थर्टीन की टेबल याद क्या करनी, थर्टीन वन जा थर्टीन, फिर थर्टीन ऐड कर देंगे ट्वेंटी सिक्स, फिर थर्टी थर्टीन ऐड कर देंगे थर्टी नाइन, फिर थर्टीन ऐड कर देंगे, तो इसी तरीके से हमें सारी टेबल अपने आप याद हो जाती है। फिर हमें याद करने की जरूरत नहीं है। फिर हम क्या करते हैं, ऐड करते हुए लिखते हैं। तो देखिए मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई का कॉन्सेप्ट यहां पे क्या हुआ भाई, टू ऐड होगा कितने टाइम्स? थ्री टाइम्स। अगर मैं लिखता टू की पावर थ्री तो इसका मतलब क्या होता, टू मल्टीप्लाई होगा कितने टाइम्स? थ्री टाइम्स। तो टू इंटू थ्री एक अलग चीज है और टू की पावर थ्री एक अलग चीज है। इसका मतलब है टू ऐड होगा कितने टाइम्स? थ्री टाइम्स। इसका मतलब है टू मल्टीप्लाई होगा कितने टाइम्स? थ्री टाइम्स। दो अलग अलग बातें हैं बेटा जी, ये दो अलग अलग बातें हैं, ठीक है ना। तो इसका रिजल्ट क्या आएगा? एट। इसका रिजल्ट क्या आएगा? एट। बात समझ में आई या नहीं आई? क्लियर हो गई बात? यहां तक जितने बच्चे यहां बैठे हैं मुझे बताइए, यहां तक का कॉन्सेप्ट सबको क्लियर है? अगर समझ में आ गया हो तो एम टाइप करिए और समझ में ना आया हो तो डी टाइप करिए। यहां तक सबका कॉन्सेप्ट क्लियर है, बहुत बढ़िया। अच्छा और पूछता हूं, जरा ध्यान दीजिए, यहाँ पे ना थोड़ा सा खेल खेलते हैं, चीजों को समझते हैं। अगर चीजें क्लियर हो गई, पिक्चर क्लियर हो गई तो यकीन मानिए इस टॉपिक में बहुत मजा आएगा। लेकिन अगर पिक्चर क्लियर नहीं होगी तो आखिर तक आप स्टोरी समझ ही नहीं पाओगे। पहले पिक्चर क्लियर कर लेते हैं क्या है। अच्छा अगर मैं कहूं टू की पावर फाइव, इसका मतलब क्या हो? मैं फिर पूछ रहा हूं, मैं मतलब पूछ रहा हूं, मैं इसका आंसर नहीं पूछ रहा हूं। मैं आपसे पूछ रहा हूं टू की पावर फाइव का मतलब क्या है? मतलब टू की पावर फाइव का मतलब क्या है? मतलब यहां मतलब हुआ टू मल्टीप्लाई होगा कितने टाइम्स? फाइव टाइम्स। माने two into two into two into two into two, and then what is the result will be? The result is thirty two. माने मैंने किसी एक्सप्रेशन को, बहुत बड़ा एक्सप्रेशन था, उसको छोटी फॉर्म में रिप्रेजेंट करने के लिए किसका यूज किया? पावर का यूज किया। तो ये जो पावर फाइव है, that is known to be, that is known to be power और एक्सपोनेंट और इंडेक्स या इंडाइसेस दोनों में से कुछ भी कह सकते हैं आप। और ये जो टू है that is known to be base. ये जो टू है ये क्या कहलाएगा? बेस। तो इसे हमें पढ़ेंगे क्या? बेस टू, क्या पढ़ेंगे? Base two to the power five, या पढ़ेंगे base two to the exponent five, या पढ़ेंगे base two to the index five. बात समझ में आ गई दोस्तों? तो ये पावर का कॉन्सेप्ट है, माने किसी बड़े एक्सप्रेशन को आप शॉर्ट फॉर्म में लिखना चाहते हैं तो उसमें इंडाइसेस बहुत बड़ा रोल निभाता है। जैसे, जैसे अगर मैं बात करूं, बहुत ध्यान से समझिएगा, मैंने लिखा x into x into x into x into x into y into y into y into z और इंटू z। अब बताओ, अब ये इतना बड़ा एक्सप्रेशन है, इस बड़े से एक्सप्रेशन को क्या छोटी फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हो? इतने बड़े एक्सप्रेशन को क्या छोटी फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हो? बताइए क्या होगा भाई। यहां दिख रहा है मुझे x multiply हो रहा है कितने टाइम्स? फाइव टाइम्स, x की पावर फाइव। Y multiply हो रहा है कितने टाइम्स? थ्री टाइम्स, y की पावर थ्री। Z multiply हो रहा है कितने टाइम्स? टू टाइम्स, z square. तो माने इस पूरे बड़े से एक्सप्रेशन को हमने एक शॉर्ट फॉर्म में रिप्रेजेंट कर दिया, x की पावर फाइव इंटू y की पावर थ्री इंटू z की पावर टू। तो मतलब इंडेक्स का मतलब क्या हुआ? ये हमारे बड़े से एक्सप्रेशन को एक छोटी सी फॉर्म में समराइज करके रिप्रेजेंट कर रहा है। बात समझ में आ गई? रितु शाह जी ने बिल्कुल ठीक लिखा। मतलब समझ में आया इंडाइस का? इंडाइस का मतलब क्या है? जब कभी भी एक बड़े से एक्सप्रेशन को आपको छोटे से कॉन्सेप्ट में रिप्रेजेंट करना हो, छोटे सी फॉर्म में रिप्रेजेंट करना हो, तो वहां पे आप इंडाइसेस, एक्सपोनेंट या पावर का यूज करेंगे ही करेंगे, मजबूरी है आपकी। भाई देखिए ना, अगर मैं कहूं आपसे, बहुत ध्यान समझिएगा, मैंने कहा x into x plus y into y into y plus z into z into z into x into x into y into y into y into a into a और प्लस b इंटू बी। अब ऐसे करके लिखूंगा तो कितना अजीब सा लग रहा है। सर ये क्या लिख दिया आपने, कौन सी कोडिंग लैंग्वेज है? मैं कहूंगा बेटा जी कोडिंग लैंग्वेज नहीं है, इसको आप चाहे तो समराइज करके भी लिख सकते हो। कैसे लिखेंगे भाई? इसे लिख देंगे हम एक्स स्क्वायर, इसे लिख देंगे हम वाई क्यूब, इसे लिख देंगे हम z cube x square y cube a square और प्लस बी स्क्वायर। तो माने इतनी बड़ी फॉर्म को आपने छोटे सी फॉर्म में रिप्रेजेंट कर दिया, तो that is known to be the indices. ये जो पावर्स है ये क्या कहलाएंगी? इंडाइसेस कहलाएंगी, एक्सपोनेंट कहलाएंगी, या इसे आप इंडेक्स भी कह सकते हैं। बात समझ में आ गई या नहीं? यहां तक सभी को क्लियर है तो एम टाइप करिए, क्लियर ना हो तो डी टाइप करिए। यहां तक सभी को क्लियर है, कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। चलिए अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, बहुत आराम से तसल्ली से। अगर मैं बात करूं ए और यहां लिख दूं छोटा सा बी, तो पहले तो इसे पढ़ेंगे क्या, इसके पढ़ने की बात करूं तो इसे क्या पढ़ेंगे भाई, ए और ओ एक छोटा सा बी लिखा हुआ है, तो यहां जो ए है, पहली बात तो ये कि बेस है, और ये जो बी है इसको हम कहेंगे पावर या एक्सपोनेंट या इंडेक्स या इंडाइस, मर्जी आपकी है, ठीक है ना। इंडेक्स या इंडाइसेस, इंडेक्स ही बोल देते हैं, ठीक है। इन तीनों में से कुछ भी कह सकते हैं। बात समझ में आ गई। तो यहां इसे पढ़ेंगे क्या, base A to the power B. क्या पढ़ेंगे, base A to the power B. अब इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब, मतलब पूछ रहा हूं, मतलब मुझे इसका आंसर नहीं चाहिए, मुझे इसका मतलब पता करना है। इस A to the power B का मतलब क्या हुआ, मुझे जवाब दीजिए, मैं आप लोगों के जवाब का वेट करूंगा। इस A to the power B का मतलब क्या हुआ? बिल्कुल ठीक, ए मल्टीप्लाई होगा कितने टाइम्स, ए मल्टीप्लाई होगा कितने times, B times. A multiply होगा कितने टाइम्स, बी टाइम्स। ये तो मतलब हुआ, तभी तो ए की पावर बी हुआ। भाई अगर यहां थ्री होता तो हम ए मल्टीप्लाई करते कितने टाइम्स, थ्री टाइम्स। फाइव होता तो ए मल्टीप्लाई करते कितने टाइम्स, फाइव टाइम्स। टेन होता तो ए मल्टीप्लाई करते कितने टाइम्स, टेन टाइम्स। बात समझ में आ गई या नहीं? इतनी बात क्लियर हो गई? अरे सर अब तो बस इतनी बात क्लियर हो गई तो इंडाइसिस में कुछ नहीं बचा। इंडाइसिस बिल्कुल बच्चों वाला टॉपिक है सर, बिल्कुल बच्चों वाला। आप दूसरों को, दुनिया को बढ़ा सकते हो, इस बात की गारंटी लिख के दे सकता हूं, ठीक है ना। चलिए अब हम बात करते हैं जो कि फॉर्मूले है नहीं, लेकिन दुनिया ऐसे फॉर्मूले बताती है। मैं तो आपको सारी चीजों का आपको इफ एंड बट जरूर बताऊंगा। तो फॉर्मुलेज ऑफ इंडाइसेस, हालांकि ये फॉर्मूले है नहीं, मैं बार बार कह रहा हूं, लेकिन आपको दुनिया बुद्धिजीवी जो होगी वो यही कहेगी सर ये फॉर्मूले होते हैं। आपको फॉर्मूला याद करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। किसी भी चैप्टर में, किसी भी टॉपिक में ना कोई फॉर्मूला याद करना है, ना कोई शॉर्ट ट्रिक याद करनी है, ना कोई कैलकुलेटर ट्रिक याद करनी है। हंड्रेड परसेंट गारंटी है इस बात की। आपको कोई भी फॉर्मूला, कोई भी शॉर्ट ट्रिक, कोई भी कैलकुलेटर ट्रिक याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। चलिए अब अगर मैं बात करूं, मान लीजिए पहली बात बहुत ध्यान समझिएगा, मैंने कहा ए की पावर फाइव और इंटू बी की पावर टू, इसका मतलब क्या हुआ? ए की पावर फाइव का मतलब हुआ, माने मैं इस छोटे से एक्सप्रेशन को अगर मैं एक्सपेंडेड फॉर्म में लिखूं तो क्या होगा, A into A into A into A into A. भाई ए मल्टीप्लाई हुआ कितने टाइम्स, फाइव टाइम्स, इंटू बी की पावर टू, माने बी मल्टीप्लाई होगा कितने टाइम्स, टू टाइम्स। क्या इसका कुछ हो सकता है? नहीं। माने ये इसकी क्या हो गई, ये इसकी क्या हो गई, एक्सपेंडेड फॉर्म हो गई। इसे हम कह सकते हैं इसकी एक्सपेंडेड फॉर्म।
और ये इसकी क्या है? इंडेक्स फॉर्म। ये इसकी क्या है? इंडेक्स फॉर्म। और जो भी रिजल्ट निकल के आता है वो उसकी कहलाती है वैल्यूएबल फॉर्म। क्या कहलाती है? Valuable form. ये कहने के तरीके हैं, बोलने के तरीके, हर चीज की एक लैंग्वेज होती है ना, ये उस लैंग्वेज में बोलने का तरीका है। ये इसकी इंडेक्स फॉर्म, ये इसकी एक्सपेंडेड फॉर्म। और अगर बाई चांस ए और बी की कोई एक वैल्यू है, ए और बी कांस्टेंट है, तो जो निकल के आएगा answer that is known to be the valuable form, जो उसका आंसर निकल के आएगा। बात समझ में आ गई? तो अगर मैं इसकी जगह फर्ज करिए यहाँ पे दूसरा एक्सप्रेशन लेके चलता हूं, बहुत ध्यान समझिएगा। मैंने लिखा ए की पावर फाइव इंटू ए की पावर थ्री, ए की पावर फाइव इंटू ए की पावर थ्री। अब जरा ध्यान से देखिएगा, ये एक इंडेक्स फॉर्म, इसकी एक्सपेंडेड फॉर्म क्या होगी? ए मल्टीप्लाई होगा कितने टाइम्स? Five times. ए मल्टीप्लाई होगा कितने टाइम्स? Five times. यहां ए मल्टीप्लाई होगा कितने टाइम्स? Three times. तो जरा देखिए ध्यान से, ये ध्यान से देखिए, ये इसकी क्या हो गई? Expanded form. इसे मैं दोबारा कन्वर्ट कर सकता हूं। जरा देखिए ए कितनी बार मल्टीप्लाई हुआ? एट टाइम्स। माने ए की पावर क्या लिख सकते हैं? एट। ए की पावर क्या लिख सकते हैं? एट। इसका मतलब, इसका मतलब ये हुआ दोस्तों कि अगर कोई दो चीजें मल्टीप्लाई में है जिनका बेस सेम है, कोई दो चीजें मल्टीप्लाई में है जिनका बेस सेम है, तो हम क्या कर सकते हैं? पावर को डायरेक्ट ऐड कर सकते हैं भाई फाइव और थ्री एट। बात समझ में आ गई या नहीं? यहां तक क्लियर है? यहां तक सबको समझ में आया? विवेक जी बताए, विवेक जी, विवेक दास, कुणाल क्राफ्ट, रितु शाह, एम के मोहन, लेट्स रोम सेठ, कुणाल, जो भी बच्चे यहाँ बैठे हुए मुझे बिल्कुल जवाब दीजिए। बात समझ में आ गई सभी को? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब आप देखिए ना, कॉन्सेप्ट अगर आपका क्लियर है तो ये चीजें आपको रटने की जरूरत ही नहीं पड़ी। अब जरा देखिए, तो हम लिखे कि भाई पहला formula a to the power m into a to the power n, a to the power m into a to the power n क्या होगा भाई? अब फिर देखिए दोनों के बेस सेम है, दो चीजें मल्टीप्लाई में है, बताइए क्या होना चाहिए? पावर क्या हो जाएंगी? ऐड हो जाएंगी। पावर क्या हो जाएंगी? ऐड हो जाएंगी। तो ए टू दी पावर कितना आ जाएगा? एम प्लस एन आ जाएगा। यहां तक सबको क्लियर है बेटा जी? यहां तक सबको समझ में आ गया? भाई ये फॉर्मूला नहीं है, देखा जाए हमें इसका पता है कि रीजन क्या है। भाई बेस सेम है, सीधी सीधी बात है, पावर ऐड हो जाएंगे। अगर बेस डिफरेंट हुए तो पावर्स का कुछ नहीं हो सकता, अगर बेस डिफरेंट हुए तो पावर्स का कुछ भी नहीं हो सकता। यहां तक समझ में आ गई बात? अच्छा, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कहूं थ्री की पावर टू या थ्री की पावर फाइव है, तो मैं क्या इसे थ्री की पावर वन प्लस फोर लिख सकता हूं, या मैं इसे थ्री की पावर टू प्लस थ्री लिख सकता हूं, या मैं इसे थ्री की पावर फोर प्लस वन, बात तो एक ही है, फोर प्लस वन या वन प्लस फोर। तो मैंने अगर थ्री की पावर वन प्लस फोर लिख रहा हूं तो इसका मतलब क्या हुआ, थ्री की पावर वन इंटू थ्री की पावर फोर। थ्री की पावर टू प्लस थ्री का मतलब क्या हुआ, थ्री की पावर टू इंटू थ्री की पावर थ्री। तो रिजल्ट तो सबसे सेम ही आएगा, रिजल्ट तो सबसे सेम ही आएगा। बात समझ में आ गई? मैं क्यों समझा रहा हूं ऐसे, जरा ध्यान दीजिए। अगर लिखा हुआ है टू की पावर टू प्लस एक्स, तो इसका मतलब क्या हुआ भाई, ये दोनों पावर प्लस में कब आई होंगी, ये दोनों पावर प्लस में कब आई होंगी, जरा जवाब दीजिए मुझे। ये दोनों पावर प्लस में कब आई होंगी, बहुत ध्यान से सोच के जवाब दीजिएगा। ये दोनों पावर प्लस में कब आई होंगी, बिल्कुल सही जवाब, मन में सोच रहा है, मुझे सुनाई दे रहा है, बिल्कुल सही जवाब। ये क्या होगा जब मल्टीप्लाई में होंगी, माने टू की पावर टू इंटू टू की पावर एक्स, टू की पावर टू इंटू टू की पावर एक्स। टू की पावर टू का मतलब तो हो गया फोर, क्योंकि इसका मुझे आंसर पता है, लेकिन टू की पावर एक्स का आंसर नहीं पता, तो इसको ऐसे छोड़ दिया, तो ये इसका आंसर होगा ही होगा। माने टू की पावर टू प्लस एक्स को फोर इंटू टू की पावर एक्स भी लिख सकते हैं। यहां तक सबको क्लियर है बेटा जी? देखिए अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो सबसे पहला काम, कहते हैं ना मंदिर में जाते हो तो सबसे पहले घंटी पे क्या करते हैं, दबाते हैं, क्या करते हैं, घंटों को दबाते हैं ना, बिल्कुल सेम वे में सबसे पहले लाइक का बटन प्रेस करिए, उसके बाद वीडियो को आगे देखना शुरू करिए। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अब दूसरी बात करते हैं, बिल्कुल सेम वे में a to the power m upon a to the power n, a to the power m upon a to the power n। जैसे मैं आपको समझाता हूं, इसको रटने की जरूरत ही नहीं, छोड़ दीजिए इसको। अगर मैं लिख रहा हूं a की पावर फाइव अपॉन b की पावर थ्री, ये मैंने इसकी क्या लिखी है, समराइज फॉर्म लिखी है, इंडेक्स फॉर्म लिखी है। अगर मैं इसको एक्सपेंड करने के लिए कहूं तो क्या लिखेंगे आप, जरा फटाफट से बताइए। इसका मतलब a मल्टीप्लाई होगा कितने टाइम्स? अरे भाई जवाब नहीं आ रहा। A मल्टीप्लाई होगा कितने टाइम्स? फाइव टाइम्स। नीचे b मल्टीप्लाई होगा कितने टाइम्स? Three times. क्या इसका कुछ हो सकता है? कुछ नहीं हो सकता, जैसा है वैसा ही रहेगा। हाँ, अगर b की जगह कुछ a होता, मान लीजिए b की जगह यहाँ पे a होता, फर्ज करिए a की पावर फाइव अपॉन a की पावर थ्री होता, A की पावर फाइव अपॉन ए की पावर थ्री होता तो इसका मतलब होता ए मल्टीप्लाई होगा कितने टाइम्स? फाइव टाइम्स। नीचे ए मल्टीप्लाई हो रहा है कितने टाइम्स? थ्री टाइम्स। अब जरा ध्यान दीजिए मालिक लोग, तो जरा ये देखिए ए से ए, ए से ए, ए से ए, ये तो काट ही सकते हैं। क्या बचेगा? A into A which is equals to A to the power two. माने हमने क्या करा, अगर कोई दो चीजें डिवाइड में थी तो हमने पावर्स को क्या कर दिया, सब्ट्रैक्ट कर दिया बिल्कुल सेम वे में। तो यहां पे क्या आ जाएगा, यहां पे आ जाएगा a to the power m minus n, a to the power m minus n. यहां तक सबको क्लियर है बेटा जी? यहां तक किसी को कोई डाउट हो तो बताइए। अगर डाउट हो तो डी टाइप करे, समझ में आ गया हो तो एम टाइप करे। डाउट हो तो डी टाइप करे, समझ में आ गया हो तो एम टाइप करे। मजा, बहुत मजा आने वाला है इस टॉपिक के अंदर। आपका पूरी मैथ्स का बेस, माने पावर से अगर आप डरते हैं, मैथ्स में एक्सप्रेशन, एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन से अगर आप डरते हैं, तो इस टॉपिक को सही से देखिएगा। इस टॉपिक की वजह से आपके मैथ्स के बेस में बहुत ज्यादा फर्क आने वाला है। ठीक है ना दोस्तों, यहां तक सबको क्लियर है, सबने एम लिख के भेज दिया। अच्छा, अगर बेस सेम होंगे तभी पावर माइनस होंगी, अगर बेस डिफरेंट होंगे तो पावर्स का कुछ नहीं हो सकता, ये हमें रटने की जरूरत नहीं है। बात समझ में आ गई। चलिए अब मैं एक एक्सप्रेशन पूछता हूं, बहुत ध्यान से सोच समझ के जवाब दीजिएगा। मैंने कहा y की पावर थ्री इंटू x की पावर फोर अपॉन z की पावर फाइव, ये एक एक्सप्रेशन है। ये कौन सी एक्सप्रेशन है? इसे आप एक्सपेंडेड फॉर्म कहोगे या इंडेक्स फॉर्म कहोगे? जरा मुझे पहले ये जवाब दीजिए, इसे आप एक्सपेंडेड फॉर्म कहोगे या इंडेक्स फॉर्म कहोगे? मुझे जवाब चाहिए, इसे आप एक्सपेंडेड फॉर्म कहोगे या इंडेक्स फॉर्म कहोगे? इसे आप एक्सपेंडेड फॉर्म कहोगे या इंडेक्स फॉर्म कहोगे? ये समराइज करके लिखा हुआ है, बिल्कुल सही जवाब दिया, इंडेक्स फॉर्म कहेंगे सर। इसे क्या कहेंगे? इंडेक्स फॉर्म। माने इतना बड़ा एक्सप्रेशन, कौन सा expression? y into y into y और x into x into x into x into x upon z into z into z into z into z। ऐसे लिखने से बढ़िया तो ये लिख दे, ऐसे लिखने से बढ़िया तो ये लिख दे। माने कभी भी किसी चीज को हर जगह एक्सपेंड करके रिप्रेजेंट नहीं किया जाता, कहीं कहीं समराइज रिप्रेजेंट करना भी बहुत अच्छा होता है। ठीक है ना, बात समझ में आ गई। चलिए <coughs> अच्छा, अब अगर मैं लिखूं टू की पावर टू की पावर एक्स माइनस वाई, तो अब मुझे जरा बताइए ये दोनों पावर माइनस में कब आई होंगी? मुझे बस इतना सा जवाब चाहिए। ये दोनों पावर टू की पावर एक्स माइनस वाई का मतलब क्या हुआ? ये दोनों पावर माइनस में कब आई होंगी? मुझे बस इतना सा जवाब दे दीजिए, बाकी मुझे कोई टेंशन नहीं है। ये दोनों पावर माइनस में कब आई होंगी? वेरी गुड, रितु शाह जी ने कहा जब डिवीजन में होंगी, माने टू की पावर एक्स अपॉन वाई लिखूं, सिर्फ टू की पावर x अपॉन वाई लिखूं? बताइए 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 भाई, टू की पावर y आएगा ना, टू की पावर x अपॉन टू की पावर y, तभी तो टू की पावर x माइनस वाई होगा। भाई ये टू की पावर में है ना दोनों, माने अगर मैं इसे मल्टीप्लाई में भी लिखता तो क्या लिखता, टू की पावर x इंटू टू की पावर माइनस वाई। अब ये पावर नेगेटिव है, पॉजिटिव करने के लिए अपॉन में ले आएंगे तो वो हम आगे बढ़ेंगे। अभी अभी हम जनरल बात करें भाई, दो चीजें माइनस में किसी के बेस में अगर दो पावर माइनस में कब आई होंगी, जब ये डिवीजन में होंगी, माने टू की पावर x अपॉन टू की पावर वाई। यहां तक सबको क्लियर है बेटा जी? अगर समझ में आ गया हो तो एम टाइप करिए, और समझ में नहीं आया हो तो आपको जानना है, आपको पता है क्या टाइप करना है, डी टाइप करिए। एम और डी का कॉन्सेप्ट हम लोग बाद में बात करेंगे। एम का मतलब तो मैथ्स हो गया या Mayank Agarwal हो गया या समझ में आ गया। डी का मतलब डाउट से आप समझ रहे होंगे, लेकिन डी का मतलब कुछ और है, बाद में बात करेंगे। यहां तक सबको क्लियर है? बहुत बढ़िया बेटा जी, बहुत बढ़िया। अब जैसे बहुत ध्यान से, कोई जल्दबाजी करने की जरूरत नहीं है। तीसरी बात करते हैं, a to the power m to the whole power n। अरे सर पावर के ऊपर पावर होगी तो पावर क्या होगा? जैसे समझ लीजिए ना, पहले तसल्ली से एग्जाम्पल से समझिए। मैंने लिखा टू की पावर टू की पावर थ्री की होल पावर फोर। पहले तो इसको बहुत ध्यान समझिए, टू की पावर थ्री की होल पावर फोर, इस टू की पावर थ्री को मैंने मान लिया, फर्ज कर लिया ए, मतलब कुल मिला के ए की पावर फोर हो गया, कुल मिला के ए की पावर फोर हो गया। अब ए की पावर फोर का मतलब क्या है? ये इसकी देखिए इंडेक्स फॉर्म है, ये इसकी क्या है, इंडेक्स फॉर्म है, इसे मैं एक्सपेंडेड फॉर्म में कन्वर्ट करने की बात कर रहा हूं। तो जरा देखिए, इसका मतलब हुआ a multiply by a multiply by a multiply by a। यहां तक बिल्कुल क्लियर है, यहां तक बिल्कुल क्लियर है, यहां तक बिल्कुल क्लियर है। जवाब दीजिए मुझे जरा, यहां तक सभी को क्लियर है? बहुत बढ़िया। अच्छा, अब इस ए की वैल्यू में लगा देता हूं, तो टू की पावर थ्री इंटू टू की पावर थ्री इंटू टू की पावर थ्री इंटू टू की पावर थ्री। अरे बाप रे, अब अगर टू की पावर थ्री को करें तो two into two into two, फिर two into two into two into two, फिर two into two into two into two, फिर two into two into two into two. अब आप बताइए किसका समय खराब हो रहा है, मेरा या आपका? किसका समय खराब हो रहा है, मेरा या आपका? कुल मिला के रिजल्ट क्या आएगा, टू की पावर ट्वेल्व। तो इतना दिमाग क्यों लगा है सर? हमें दिख रहा है कि पावर के ऊपर पावर, तो पावर की क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई। भाई कुल मिला के रिजल्ट थ्री फोर जा ट्वेल्व, यही तो आया। तो इतना सब करने की जरूरत ही क्या है, इतना सब करने की जरूरत ही क्या है? तो कुल मिला के पावर क्या आ गया, टू की पावर क्या आ गया, ट्वेल्व आ गया। माने अगर पावर के ऊपर पावर होगी तो पावर की क्या हो गई, मल्टीप्लाई। माने ए की पावर क्या हो जाएगा, m into n, ए की पावर क्या हो जाएगा? M into N. यहां तक सबको क्लियर है बेटा जी? यहां तक सबको क्लियर है? पहला कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया भाई, ए की पावर m into ए की पावर n, माने कोई दो चीजें मल्टीप्लाई में है जिनका बेस सेम है तो पावर क्या हो जाएंगी? ऐड हो जाएंगी, ऐड। अगर कोई दो चीजें डिवाइड में है जिनका बेस सेम है, देखिए मेरे वर्ड को ध्यान से सुनिएगा, तो कोई दो चीजें मल्टीप्लाई जिनका बेस सेम है तो पावर ऐड होंगी, कोई दो चीजें डिवाइड में है जिनका बेस सेम है तो पावर सब्ट्रैक्ट होंगी। पावर के ऊपर पावर होगी तो पावर की मल्टीप्लाई हो जाएगी। अब आप मुझे एक चीज का जवाब दीजिएगा, अपने दिल पे हाथ रख के बताइएगा, क्या अभी तक आपको कोई भी फॉर्मूला याद करने की जरूरत पड़ी? बिल्कुल दिल पे हाथ रख के सच बोलिएगा, बिल्कुल दिल पे हाथ रख के सच बोलिएगा, सबको सीएमए की कसम है, इंस्टीट्यूट की कसम है, सच सच बताइएगा, कोई फॉर्मूला या कोई भी शॉर्ट ट्रिक याद करने की जरूरत पड़ी? नहीं सर, बहुत बढ़िया, बस ऐसे ही करना है, बस ये ही करना है और कुछ नहीं करना। अपना कॉन्सेप्ट, अपना बेसिक कॉन्सेप्ट रूट के ऊपर इतना फोकस कर दीजिए कि फ्यूचर में कभी आपको कोई प्रॉब्लम आए ही ना। अगर फ्यूचर में प्रॉब्लम तब आएगी जब आपका बेसिक कॉन्सेप्ट खराब होगा, क्योंकि बेटा जी ना, ये जो कॉन्सेप्ट है आप ये मत सोचिए सिर्फ यहीं तक सीमित है, ये आपका पीछा नहीं छोड़ने वाले कभी भी, ये कभी पीछा नहीं छोड़ेंगे। तो इसलिए अपने कॉन्सेप्ट के ऊपर ज्यादा फोकस करिएगा, मेरी राय तो ये है, बाकी आपकी इच्छा है। अब जैसे मैं क्वेश्चन दूं, बहुत ध्यान से समझिएगा, तसल्ली से। अब आपके सामने एक क्वेश्चन है, मान लीजिए मैंने क्वेश्चन कहा a to the power five to the whole power six to the whole power two to the whole power minus four. अब आंसर बताइए जरा। अब देखने में कितना अजीब सा लग रहा है सर, ये तो कुछ अलग ही लग रहा है, ऐसा दरवाजे के अंदर दरवाजे के अंदर दरवाजा वाला हिसाब किताब लग रहा है। अब मुझे जरा बताइए अब क्या करना चाहिए। अब मुझे दिख रहा है कुल मिला के एक ही बेस है और उसकी पावर के ऊपर पावर के ऊपर पावर, तो सभी पावर की क्या कर देंगे? जरा जल्दी से मुझे जवाब दीजिए, जल्दी से बताइए, सभी पावर की क्या कर देंगे? मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ए टू दी पावर कितना हो जाएगा? फाइव सिक्स जा थर्टी, टू जा सिक्सटी, फोर जा माइनस टू फोर्टी। ये आंसर खत्म, ये आंसर खत्म। यहां तक समझ में आया बेटा जी? यहां तक सभी को क्लियर है? यहां तक किसी को कोई भी प्रॉब्लम हो तो प्लीज आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा डी टाइप करके भेजिएगा, ताकि मुझे समझ में आए कि आपको इस कॉन्सेप्ट में दिक्कत आ रही है। यहां तक सभी को क्लियर है? और सबसे पहले वीडियो को लाइक करिए, सबसे पहले वीडियो को लाइक करिए, तभी मजा आएगा। सर रेशो में डुप्लीकेट रेशो, ट्रिप्लिकेट रेशो, वो थोड़े टॉपिक बाकी है। नहीं सर करा दिए, रेशो में डुप्लीकेट रेशो ट्रिप्लीकेट रेशो नहीं कराए क्या आपको? अच्छा, तो रह गए होंगे तो मैं अभी करा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। पहले अभी आज इस कॉन्सेप्ट की बात करते हैं। रेशो में डुप्लीकेट ट्रिप्लीकेट में कोई टेंशन नहीं है। वैसे तो मैंने कराए हैं, लेकिन अगर बाई चांस की बात है कि आपको लग रहा है कि नहीं कराए तो देख लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं। चलिए, यहां तक सबको क्लियर है, बहुत बढ़िया सर। आगे बढ़ते हैं सर, इसी तरीके से दूसरा एक एग्जाम्पल समझते हैं, बहुत ध्यान से, तसल्ली से, जल्दबाजी बिल्कुल मत करिएगा। मान लीजिए एक क्वेश्चन दे रखा है आपको, ए टू द पावर फाइव की होल पावर वन बाय फोर की होल पावर ट्वेंटी। जरा मुझे आंसर बताइए क्या आएगा, जरा जल्दी से आंसर बताइए क्या आएगा, जरा जल्दी से आंसर बताइए क्या आएगा, जल्दी से कोई आंसर मुझे बताएगा क्या आएगा, जल्दी से, जल्दी से, मैं वेट कर रहा हूं किसका क्या आंसर आना चाहिए, जल्दी से बताइए। सर किसी का कोई आंसर नहीं आ रहा, मैं ही लिख देता हूं। देखिए मैं तो आपके जवाब का वेट करूंगा, अगर आ गया तो ठीक, नहीं तो मैं तो खुद अपने आप आता, मैं तो रट रटा के आ रहा हूं, रट के आता हूं, रट के बढ़ा देता हूं। मुझे ना कोई कैलकुलेटर चाहिए, ना मुझे कोई फॉर्मूले चाहिए, ना मुझे कोई शॉर्ट ट्रिक चाहिए। तो जरा वर्बली आंसर दीजिए, क्या हो जाएगा? फाइव इंटू वन बाय फोर, इससे घबराने की जरूरत नहीं है। Five into one by four into twenty, तो ये फोर फाइव से कैंसिल हो गया, तो कुल मिला के क्या आ गया, फाइव इंटू फाइव कितना हो गया, ट्वेंटी फाइव, माने ए की पावर कितनी आ गई, ट्वेंटी फाइव। ये इसका आंसर निकल के आएगा। समझ में आ गई बात? यहां तक सभी को क्लियर है? अगर समझ में आ गया हो तो एम टाइप करिए, समझ में ना आया हो तो डी टाइप करिए, समझ में आ गया हो तो एम टाइप करिए, समझ में ना आया हो तो डी टाइप करिए। देखिए ना, ये जो कॉन्सेप्ट है इनका यूज आपको ऐसे कराऊंगा, आपको बड़ा मजा आएगा सर, बहुत मजा आएगा, यकीन मानिए, ठीक है ना। चलिए और आगे बढ़ते हैं। अच्छा, जैसे मैं कहूं मान लीजिए सिक्स की पावर, सिक्स की पावर थ्री, सिक्स की पावर एक्स है। अब मुझे जरा ये बताइए, बहुत सोच समझ के जवाब दीजिएगा, इसको क्या कर सकते हैं? इस सिक्स को, एक सिक्स को क्या टू इंटू थ्री लिख सकते हैं? मैं देखिए बहुत सिंपल सी बात पूछ रहा हूं, क्या इस सिक्स को टू इंटू थ्री लिख सकते हैं? हाँ या ना का जवाब लिख के भेजिएगा। क्या इस सिक्स को टू इंटू थ्री लिख सकते हैं? Yes sir. अच्छा, अब एक बार बताइए, टू इंटू थ्री की होल पावर एक्स है, इसका मतलब मैं इसे लिख सकता हूं टू की पावर एक्स इंटू थ्री की पावर एक्स, हाँ या ना? टू की पावर एक्स इंटू थ्री की पावर एक्स, हाँ या ना? यहां तक बिल्कुल क्लियर है, यहां तक बिल्कुल क्लियर है या नहीं है, पहले इसका जवाब दीजिए मुझे। बहुत बढ़िया। अच्छा, और बढ़ते हैं आगे। तो अभी तक हमने क्या क्या पढ़ लिया, एक बार दोबारा से। तो फंडामेंटल, देखिए फंडामेंटल का मतलब क्या होता है, किसी को पता है? फंडामेंटल का मतलब क्या होता है? मेंटल माने क्या होता है? अरे मेंटल माने क्या होता है?
अरे मेंटल माने क्या था? मेंटल, हाँ मेंटल का मतलब तो आप लोग समझ रहे होंगे। फंडामेंटल की बात तो इन्होंने कहा विवेक माथो जी ने कि सर बेस होता है, मैं मेंटल का मतलब पूछ रहा हूं। वो कॉन्सेप्ट जो दिमाग की बत्ती जला दे, वो कॉन्सेप्ट जो दिमाग की बत्ती जला दे उसे फंडामेंटल बोलते हैं। वो कॉन्सेप्ट जो आपको बता दे कि इस दुनिया में क्या चल रहा है, जो आप सोच रहे हो वैसा नहीं चला, वो फंडामेंटल कहलाता है। फंडा मेंटल, दिमाग का वो फंडा जो आपको जागृत करना बहुत जरूरी है। चलिए दोस्तों आगे बात करते हैं, पहले फॉर्मूले की बात करें। जरा आप मुझे बताएंगे a to the power m into a to the power n क्या होगा, जरा जल्दी से बताइए। A to the power m plus n. दूसरा a to the power m upon a to the power n क्या होगा, जरा जल्दी से बताइए। A to the power m minus n. तीसरा a to the power m to the whole power n क्या होगा, जरा जल्दी से बताइए। A to the power m n. चौथा, बहुत ध्यान से तसल्ली से, जल्दबाजी बिल्कुल मत करिएगा, अभी सारे क्वेश्चन इसके सारे बेस सब कुछ कराऊंगा, यकीन मानिए तीन स्टेप से ऊपर में आंसर नहीं आएगा किसी भी क्वेश्चन का, चाहे वो दुनिया की किसी बुक का क्वेश्चन हो, max to max max to max तीन स्टेप में आंसर आएगा। कैसे आएगा? इन बेस की बदौलत। तो सबसे पहले इन बेस को स्ट्रॉन्ग कर लीजिए, बाकी सारे आंसर आपके अपने आपके अपने आप ही निकलते जाएंगे, आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है। गारंटी है सर मेरी, रिटर्न में गारंटी। आप चाहे तो मैं स्टैम्प पेपर पर लिख के दे सकता हूं। अगर आपने ये बेस अच्छे कर लिए, इसका रीजन आपको पता है, तो हर क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है आपको साफ साफ दिखाई देगा। हर क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है बिल्कुल साफ साफ दिखाई देगा। बात समझ में आ गई? चलिए अब मैं चौथे की बात करता हूं, बहुत ध्यान समझिएगा। <coughs> किसी भी नंबर की पावर जीरो की वैल्यू वन, किसी भी नंबर की पावर जीरो की वैल्यू वन, इसका रीजन मुझे कोई बता सकता है? किसी भी नंबर की पावर जीरो की वैल्यू वन, किसी भी नंबर की पावर जीरो की वैल्यू वन, इसका रीजन मुझे कोई बता सकता है? ये भगवान ने कहा था। भगवान ने किसी मैथमेटिशियन को रात में कान में बताया, बेटा सुनो, हेलो बेटा, दुनिया को बता देना कि किसी भी नंबर की पावर अगर जीरो आती है तो उसकी वैल्यू वन होती है। क्या ऐसा हुआ था? कौन से भगवान आए थे सपने में? ये कहां से आया किसी भी नंबर की पावर जीरो की वैल्यू वन? कैसे आया? कोई मुझे बता सकता है? कोई मुझे बता सकता है? किसी के पास कोई जवाब नहीं है। सर ये भगवान ने थोड़ा ना बनाया, ये इंसानों ने बनाया, कैसे आएगा सर? अच्छा जीरो की बात करें भाई, जीरो की बात करें तो जीरो कब आ सकता है? जब सेम नंबर को सेम नंबर से सब्ट्रैक्ट किया जाएगा तभी जीरो आएगा, या फिर किसी नंबर को अगर आप जीरो से मल्टीप्लाई करोगे तब जीरो आएगा। बात समझ में आ गई ना? यही तो होता है। तो अगर मैं इस जीरो की बात करूं तो क्या मैं इसे फाइव माइनस फाइव लिख सकता हूं? पहले मुझे इस बात का जवाब दीजिए। फाइव माइनस फाइव लिखूं, फोर माइनस फोर लिखूं, थ्री माइनस थ्री लिखूं, टू माइनस टू लिखूं, वन माइनस वन लिखूं, टेन माइनस टेन लिखूं, एट माइनस एट लिखूं, ट्वेंटी माइनस ट्वेंटी लिखूं, कुछ भी लिखूं, कुल मिलाकर रिजल्ट जीरो आना चाहिए।
कुल मिलाकर रिजल्ट जीरो आना चाहिए। क्या रिजल्ट जीरो आ रहा है? बिल्कुल ठीक। अब मुझे ये बताइए दोनों माइनस में कब आएंगे? ये पावर है, इंडेक्स फॉर्म है, ये पावर है, इंडेक्स फॉर्म है, ये माइनस में कब आई होंगी सर? ये माइनस में कब? सर लिखा हुआ दिव्या जैन ने, दिया जैन जी ने, as we assume that to the power 3 minus 3 then the power is 0 and is subtracting when no division we will get 1 cutting the same number. बिल्कुल ठीक बात है। अब जरा ये बताइए कि दो नंबर को अगर आप माइनस में एक पावर कब आई होंगी? जब ये डिवीजन में होंगी, माने a to the power 5 upon a to the power 5, तो that is equals to a into a into a into a into a division by a into a into a into a into a. ये तो कट रहा है, हम तो जो नहीं कटता वो काट देते हैं, तो रिजल्ट क्या आया? वन आया। माने किसी भी नंबर की पावर जीरो की वैल्यू ऑलवेज इक्वल्स टू वन। बात समझ में आ गई। लेकिन, लेकिन but a will never equals to zero. A की वैल्यू कभी जीरो नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जीरो की power zero is not equals to one. A की वैल्यू कभी जीरो नहीं होनी चाहिए, ए की वैल्यू कभी भी जीरो नहीं होनी चाहिए। अगर ए की वैल्यू जीरो हुई तो उस कंडीशन में वन नहीं आएगा, ये बात समझ लीजिए। बाकी दुनिया का कोई नंबर लगा लीजिए, दुनिया का कोई नंबर लगा लीजिए, किसी भी नंबर की पावर जीरो की वैल्यू ऑलवेज इक्वल्स टू वन। बात समझ में आ गई दोस्तों? चलिए और आगे बढ़ते हैं, और आगे बढ़ते हैं, बहुत आराम से, तसल्ली से, कोई जल्दबाजी मत करिएगा। फिफ्थ, अगर मैं बात करूं किसी भी नंबर की पावर नेगेटिव है, किसी भी नंबर की पावर नेगेटिव है, इस नेगेटिव पावर को मुझे पॉजिटिव पावर में कन्वर्ट करना है, इस नेगेटिव पावर को मुझे पॉजिटिव पावर में कन्वर्ट करना है। मैं कैसे कन्वर्ट करूंगा बताइए, मैं कैसे कन्वर्ट करूं? जैसे मैं कहूं ए की पावर माइनस थ्री, मुझे इसे पॉजिटिव पावर में कन्वर्ट करना है, कैसे करूं sir? Upon one, upon one कैसे? भगवान ने बताया। फिर वही वाली बात, रात में मैथमेटिशियन के काम मतलब, अ, सपने में भगवान जी आए और कान में बोला, बेटा दुनिया को बता देना कि किसी भी नंबर की पावर अगर नेगेटिव हो तो उसको पॉजिटिव में कन्वर्ट करने के लिए वन अपॉन में लिखते हैं। क्या ऐसा बोला गया था? रीजन क्या है इसके बीच का? इसके पीछे का रीजन ये पावर नेगेटिव है, पॉजिटिव में कन्वर्ट करने के लिए वन अपॉन में क्यों लिखते हैं, मैं इसकी बात कर रहा हूं। जिनको पता है अच्छी बात है, जिनको नहीं पता मैं बेसिकली उनसे बात कर रहा हूं। सर दिया जैन जी ने कहा जीरो माइनस थ्री माइनस थ्री, बिल्कुल ठीक जवाब है दिया जी, बिल्कुल ठीक। माने मैं इस माइनस थ्री को, भाई कोई भी माइनस थ्री तो कुछ से भी आए, जीरो माइनस थ्री से क्या मतलब, मैं किसी और से माइनस कर लेता हूं, मैं लिख लेता हूं एट माइनस इलेवन, अब सही है, एट माइनस इलेवन करेंगे तो माइनस थ्री आएगा, एट माइनस इलेवन करेंगे तो माइनस थ्री आएगा। कोई भी दो नंबर का रिजल्ट माइनस थ्री आना चाहिए, कोई भी दो नंबर का सब्ट्रैक्शन माइनस थ्री आना चाहिए, वो हम लिख सकते हैं। भाई माइनस थ्री की जगह मैंने सिर्फ एट माइनस इलेवन ही तो लिखा है, मैंने कोई गलत बात थोड़ा ना लिखी है। तो अब ये दोनों माइनस में कब आई होंगी पावर? जब ये डिवीजन में होगा, माने ए की मल्टीप्लाई होगी कितने टाइम्स, ए की मल्टीप्लाई होगी कितने टाइम्स, अरे नालायक को ए की मल्टीप्लाई होगी कितने टाइम्स, eight times. Division by A की मल्टीप्लाई होगी कितने टाइम्स, इलेवन टाइम्स। तीन तीन छह तीन नौ और एक दस, एक और ग्यारह। बात समझ में आ गई, ये हो गया। अब जरा जो कट रहा है वो काट दीजिए भगवान के फसल से, ये कट तो रहा, जो नहीं कट रहा होता हम वो काट देते हैं, तो कट रहा है भगवान की दुआ से। एक दो तीन चार पांच छह सात और आठ। क्या बचा नीचे? सिर्फ बचा one upon A into A into A का मतलब क्या बचा? ए क्यूब। तो इतना दिमाग कौन लगाएगा, इतना दिमाग कौन लगाए? सीधे सीधे पावर नेगेटिव है, पॉजिटिव करने के लिए हमने क्या कर दिया? रेसिप्रोकेट कर दिया। पावर नेगेटिव है तो हमने पावर को पॉजिटिव करने के लिए क्या कर दिया? रेसिप्रोकेट कर दिया। यहां तक सबको क्लियर है या नहीं है, ये जवाब दीजिए। यहां तक सबको समझ में आ गया तो एम टाइप करिए, समझ में ना आया हो तो डी टाइप करिए। यहां तक सबको समझ में आ गया तो एम टाइप करिए, समझ में ना आया हो तो डी टाइप करिए। सर समझ में आ गया, बहुत बढ़िया। मतलब ए की पावर माइनस भी है, इस पावर को पॉजिटिव करना तो वन अपॉन में करके लिख दूंगा, ऐसे करके। यहां तक बिल्कुल, यहां तक सभी को क्लियर है बेटा जी, बहुत बढ़िया। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट। <coughs> फिर एक बार दोबारा देखिए, चार बार आप जब लिखेंगे या देखेंगे तो बहुत सारी चीजें आपको और क्लियर हो जाएंगे। अगर कोई डाउट हो तब भी पूछते रहिएगा। तो फंडामेंटल फॉर्मुलेज ऑफ इंडाइसेस, माने दिमाग की बत्ती जलाने वाले फॉर्मूले हैं। हालांकि हमारी दिमाग की बत्ती शुरुआत में ही जल गई क्योंकि हमने कॉन्सेप्ट अपना पहले ही ट्रांसपेरेंट कर लिया। पहला फॉर्मूला क्या था sir? A to the power m into A to the power n. जरा फटाफट से आंसर मुझे टाइप करके बताते जाइए सब लोग, सब लोगों को आंसर टाइप करना, जरा जल्दी से टाइप करिए। A to the power m into A to the power n क्या होगा? A to the power m plus n. दूसरा a to the power m upon A to the power n क्या होगा? A to the power m minus n. तीसरा a to the power m to the whole power n क्या होगा? A to the power m n. चौथा, किसी भी नंबर की पावर जीरो की value always equals to one, but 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 a will never equals to zero. A कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए। बात समझ में आ गई। इसके बाद fifth, किसी भी नंबर की पावर नेगेटिव है, पॉजिटिव करने के लिए वन अपॉन में लेके आएंगे। किसी भी नंबर की पावर नेगेटिव है, पॉजिटिव करने के लिए वन अपॉन में लेके आएंगे। यहां तक सबको क्लियर है? यहां तक समझ में आ गया हो तो एम टाइप करिए, समझ में ना आया हो तो डी टाइप करिए। देखिए इसके बेस्ड क्वेश्चन हम लोग नेक्स्ट क्लास में करेंगे। यहां तक आप बताइए, यहां तक क्लियर है या नहीं है? सर रिजोल्यूशन क्लासेस पूरा करवाएगी सीएमए के फाउंडेशन के लिए आ, कि कोर्स कंप्लीट करने का परचेस करना होता है। बेटा जी रितु शाह जी, अभी तो बेसिकली हम जो है टारगेट हमारा ये है, जितने बच्चे यहाँ बैठे हुए हैं, अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए तो कोर्स अधूरा हो या पूरा हो उसकी बात ही नहीं हो रही है। बात ये आपके दिल में से ये डर निकल जाएगा कि भैया मैथ से कोई डरने की जरूरत नहीं है। रिजोल्यूशन हमने इस बात का लिए का लिया है कि जितने भी बच्चे हमसे कांटेक्ट में हैं, जो हम पे विश्वास करते हैं, उनके लिए बस इतनी सी बात रखनी है कि बेटा जी डरने की कोई जरूरत नहीं किसी भी सब्जेक्ट से। बात समझ में आ गई? चलिए यहां तक सबको क्लियर है। अच्छा सिक्स्थ, अच्छा इसको सिक्स से पहले एक सिंपल सा एग्जांपल, जैसे लिखा हुआ है x की पावर फाइव इंटू वाई की power minus three upon z square. पहले तो मुझे जरा बताइए इसका मतलब क्या हुआ, ये इसकी इंडेक्स फॉर्म है या एक्सपेंडेड फॉर्म है? ये इसकी इंडेक्स फॉर्म है या एक्सपेंडेड फॉर्म है? बहुत सोच समझ के जवाब दीजिएगा। ये इसकी इंडेक्स फॉर्म है या एक्सपेंडेड फॉर्म है? सर इंडेक्स फॉर्म है। मैं कह रहा हूं इसे इंडेक्स को सही करिए, माने जो पावर नेगेटिव है ना वो उसे कन्वर्ट करके पॉजिटिव में कन्वर्ट करिए। तो जरा मुझे रिजल्ट बताइए क्या आना चाहिए। X की पावर फाइव इंटू वाई की power minus three upon z square. जरा जल्दी से बताइए क्या होना चाहिए। इस पावर नेगेटिव को ही देखना है, बाकी तो दोनों पॉजिटिव है, बाकी तो दोनों पॉजिटिव है ना। इस पावर नेगेटिव को सही करना, क्या करें? इस पावर नेगेटिव को पॉजिटिव में कन्वर्ट करना, क्या करें? जरा जल्दी से बताइए। बिल्कुल ठीक जवाब, अपॉन में ले आइए सर। X की पावर फाइव, यहां कुछ नहीं रह जाएगा, y की power three into z square, यह आंसर आ गया। यहां तक क्लियर है? यहां तक सभी को क्लियर है? चलिए अच्छा अब एक काम करता हूं, क्वेश्चन चेंज कर रहा हूं। थ्री की या लिख लेता हूं नाइन की पावर माइनस वन, एक्स की पावर माइनस थ्री, वाई की पावर टू, जेड की पावर माइनस फोर और ए की पावर माइनस फाइव या ए की पावर फाइव, ये दे रखा है। जरा मुझे ये बताइए इसका, इसको क्या है ना ठीक करके लिखना है, कोई भी पावर नेगेटिव नहीं होनी चाहिए, कोई भी पावर नेगेटिव नहीं होनी चाहिए। जिस जितना आपसे टाइप कर मिला सिर्फ उतना ही टाइप करेगा, उससे ज्यादा टाइप करने की जरूरत नहीं है। जितना आपसे टाइप कर मिला है सिर्फ उतना टाइप करके मुझे भेजिए कि इसको आप, इसको क्या करना है, इसमें से जो भी नेगेटिव पावर है उसको पॉजिटिव में कन्वर्ट करना है। कैसे करें?
कैसे करें, मैं इसकी बात कर रहा हूं। अब जरा ध्यान से देखिए, नाइन की पावर माइनस वन है। अगर नाइन की पावर वन होती तो मुझे इसे अपॉन में ले जाने की जरूरत नहीं पड़ती, लेकिन नाइन की पावर क्या दिख रही है, माइनस वन। तो सबसे पहले इसे वन अपॉन, माने यहां पे लिख के अपॉन में नाइन लिख दूं, एक्स की पावर माइनस थ्री अपॉन में लिख दूं, वाई की पावर टू जैसा है वैसा का वैसा लिख दूं, जेड की पावर माइनस फोर ऊपर लिख दूं, भाई ये ऊपर था तो नीचे आ गया, ये नीचे तो ऊपर चला जाएगा, और ए की पावर फाइव जैसा था वैसे वैसे लिख दूं। ये आपका आंसर निकल आया। बात समझ में आई या नहीं आई? यहां तक सबको क्लियर है? यहां तक सबको क्लियर है? दिया जैन जी बराबर जवाब दे रही है, वेरी गुड बेटा, वेरी गुड। जवाब देते रहेंगे तो आपका बहुत फायदा होगा। यहां तक सबको क्लियर है बेटा जी? किसी का कोई भी डाउट हो तो एम टाइप, वो डी टाइप करिए, समझ में आ गया हो तो एम टाइप करिए। यहां तक सबको समझ में आ गया बेटा जी? तो यहां से हमारा दूसरा फॉर्मूला भी निकल आया सर, क्या? सिक्स्थ, सिक्स्थ, जरा ध्यान दीजिएगा, वन अपॉन में किसी की पावर नेगेटिव होगी तो पॉजिटिव करने के लिए क्या करेंगे, ऊपर ले आएंगे। अभी हमने सीख ही लिया। वन अपॉन में किसी की पावर नेगेटिव होगी तो पॉजिटिव कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, इसे ऊपर ले आएंगे। यहां तक क्लियर हो गया। Seventh, seventh, A upon B की होल पावर माइनस एक्स है। अब जरा ध्यान दीजिए, ए अपॉन बी की होल पावर माइनस एक्स है, ये इंडेक्स फॉर्म है। इस पावर को मुझे पॉजिटिव में कन्वर्ट करना है, इस पावर को मुझे पॉजिटिव में कन्वर्ट करना है, क्या करूं? इस पावर को मुझे पॉजिटिव में कन्वर्ट करना है, क्या करूं? मैं आप ही लोगों से बात कर रहा हूं। इस पावर को मुझे पॉजिटिव में कन्वर्ट करना है, क्या करूं? बिल्कुल ठीक जगह क्या देंगे, रेसिप्रोकेट कर देंगे। बी अपॉन ए की होल पावर क्या हो जाएगी, एक्स। बी अपॉन ए की होल पावर क्या हो जाएगी, एक्स। यहां तक किसी को कोई डाउट हो तो बताइए, यहां तक किसी को कोई डाउट हो तो बताइए। यहां तक सबको क्लियर है बेटा जी? बहुत बढ़िया बेटा जी। एट्थ, अच्छा ये हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं कि ए बी की होल पावर एक्स क्या होगी, that is equal to A की पावर एक्स इंटू बी की पावर एक्स। ए अगर मान लीजिए इसी तरीके से मैं कहता ए बी अपॉन सी की होल पावर एक्स है, तो इसे क्या कहेंगे, ए की पावर एक्स बी की पावर एक्स अपॉन सी की पावर एक्स, ठीक है ना। ए बी की होल पावर एक्स, एक्स क्या होगी, ए की पावर एक्स इंटू बी की power x. A B upon C की होल पावर एक्स क्या होगी, ए की पावर एक्स बी की पावर एक्स अपॉन सी की पावर एक्स। यहां तक सबको क्लियर है बेटा जी? यहां तक किसी को कोई डाउट हो तो बताइए, यहां तक सबको क्लियर है? चलिए, अब अगर आपने इतने फॉर्मूले पढ़ लिए तो इसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चन बहुत सारे बन सकते हैं। वो सारे बेस्ड क्वेश्चन की बात हम लोग नेक्स्ट क्लास में करेंगे। अभी सिर्फ इतना ही, क्योंकि जानबूझ के नहीं करा रहा हूं, मैं चाहता हूं कि आप ये सारे कॉन्सेप्ट भूल जाओ।
कोई टीचर आपसे कहेगा? मैं कह रहा हूं, मैं चाहता हूं कि आप ये सारे कॉन्सेप्ट भूल जाओ, ताकि नेक्स्ट क्लास में बिल्कुल जीरो से दोबारा शुरुआत करें कि पता लगे कि आपको कितना याद रहा और कितना याद नहीं रहा, आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हुए या नहीं हुए, ठीक है ना। तो इतनी ही क्लास रखते हैं, इससे ज्यादा क्लास रखने की जरूरत ही नहीं है मुझे आज, मुझे सिर्फ इतनी ही क्लास रखनी है। आप, मैंने कुल मिला के 8 मंत्र बताया आपको मैथ्स के युद्ध को लड़ने के लिए। इंडाइसेस में सिर्फ 8 मंत्र हैं, अभी आगे भी है, आगे भी है, ऐसा नहीं कि यहीं पे स्टॉप हो गया, आगे भी है, लेकिन अभी सिर्फ 8 तक की बात करेंगे। तो इतने कॉन्सेप्ट अगर आपके क्लियर हो गए तो नेक्स्ट क्लास में बड़ा मजा आने वाला है दोस्तों। और नेक्स्ट क्लास इतनी अच्छी लगेगी ना आपको कि आप देखोगे क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जाता है। देखिए मैं आपको सॉल्विंग और सारी चीजें कराऊंगा, गारंटी आपका कोई भी आंसर 3 स्टेप से ऊपर में नहीं आएगा। कोई भी आंसर, आपको कोई कैलकुलेटर नहीं चाहिए, कोई फॉर्मूले याद नहीं करने पड़ेंगे। ये मैं गारंटी लिख के दे सकता हूं आपको पेपर पे, स्टैम्प पेपर पे, स्टैम्प पेपर पे मैं गारंटी लिख के दे सकता हूं कि कोई भी फॉर्मूला, कोई भी शॉर्ट ट्रिक याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन शर्त एक ही है, आपको मेरे साथ जवाब देना पड़ेगा। जो मैं पूछूंगा मुझे उसका जवाब चाहिए ही चाहिए, ठीक है ना। तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग इंडाइसेस में, नेक्स्ट क्लास में हम लोग इंडाइसेस, रितु जी पूछ रहे हैं सर बताने के लिए फाउंडेशन का क्या करें। बेटा जी देखिए, अगर आपको फुल कोर्स जल्दी से जल्दी कंप्लीट करना है तो सबसे पहले COC की वेबसाइट पे जाइए, आराम से कोर्स परचेज करिए। यहाँ जो है हम करा रहे हैं, जो कोर्स, जो भी कोर्स करा रहे हैं वो कॉन्सेप्ट के क्लैरिफिकेशन के लिए करा रहे हैं कि बच्चे, जितने बच्चे यहाँ पे जो कैपेबल नहीं हो पाते, जिनको सही गाइडेंस नहीं मिल पाती, उनके लिए रिजोल्यूशन बैच है। अगर आपको जल्दी कोर्स खत्म करना है, आपको ये देखना है कि भाई मेरा कोर्स जल्दी से जल्दी खत्म हो जाए, तो आप वहां पे जाके COC की वेबसाइट पे जाके अपना हमारा कोर्स परचेज कर सकते हैं। अदरवाइज आप यहाँ आराम से पढ़िए, कोई टेंशन नहीं होने वाली। बात समझ में आ गई? यहां तक सभी को क्लियर है? तो आज की क्लास दोस्तों मैं जल्दी ओवर कर रहा हूं इसलिए कि मैं चाहता हूं कि ये सारे कॉन्सेप्ट आप भूल जाओ, मैं चाहता हूं कि ये सारे कॉन्सेप्ट आप भूल जाओ और नेक्स्ट क्लास में बिल्कुल जीरो से शुरुआत करें, ठीक है ना। तो thank you very much, take care, God bless you, I love you, bye bye.